नमस्कार दोस्तों, मैं ashwani pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। नाउ हाल ही में आप लोगों ने बहुत सारी ऐसी न्यूज़ पढ़ी होगी और बहुत सारे ऐसे आर्टिकल, वीडियो, दुनिया भर की न्यूज़ इस पे बनी थी कि हिंडनबर्ग जो एक अमेरिका की कंपनी है, उसने अडानी ग्रुप पर कुछ आरोप लगाए थे कि किस तरह से उसने मिसलीड किया है और गलत डाटा दिखाकर पैसे बनाए हैं और लिटरली जो नियम के अनुसार होना चाहिए ऐसा उसने कुछ नहीं किया है। इस वजह से अडानी ग्रुप के शेयर रातों रात गिर गए और अडानी ग्रुप इस तरह से बर्बाद हुआ कि गौतम अडानी जो तीसरे नंबर पे थे वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन में, वो टॉप टेन से भी बाहर चले गए। लेकिन आपने कभी सोचा है कि ऐसा कैसे हो सकता है? मतलब ठीक है, ओबियसली आप लोगों को इसके बारे में नॉलेज हो ही गई होगी कि उसने आरोप लगाए और अडानी को बहुत ज़्यादा लॉस झेलना पड़ा। लेकिन कुछ आरोप हैं जो उन अडानी के ऊपर लगाए जाते हैं कि इनके ऊपर सरकार की भी कृपा थी और सरकार भी इनका सपोर्ट करती है। लेकिन आपने आरोप हमेशा सुने होंगे कि जो मौजूदा रिजीम है इंडिया की, यानी जो बीजेपी की गवर्नमेंट है, ये सपोर्ट करती है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट सपोर्ट करती है। लेकिन क्लेरिफिकेशन आपको नहीं होगा कि कैसे सपोर्ट कर सकती है। आपको लगता होगा कि हाँ सरकार टैक्स नहीं लेती है, इस वजह से सपोर्ट करती होगी, इनसे टैक्स नहीं लेती होगी, या बहुत से लोग कहते हैं कि इनके पोर्ट पे बहुत सारा ड्रग्स मिला था तो गवर्नमेंट ने बड़ा एक्शन नहीं लिया, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा कुछ भी होता है तो गवर्नमेंट उसमें एक्शन ले या न ले, जो एजेंसियां होती हैं वो अपना एक्शन लेती हैं, अपना काम करती हैं। उसमें फिर कोई पर्सनली जाके ये नहीं कह सकता कि नहीं हमारा नरेंद्र मोदी जी से अच्छा बातचीत है, हमारे फ्रेंड हैं, तो आप हमें जो ये ड्रग्स वगैरह सप्लाई कर रहे हैं इसके लिए हमें रियायत दे दो और हमें कुछ ना कहो, ऐसा नहीं चलता है। लेकिन असली में गवर्नमेंट से फ्रेंडशिप या गवर्नमेंट की कृपा होने का मतलब क्या है, ये अडानी ग्रुप को फ़ायदा मिला है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अडानी ग्रुप लगभग में तेरह साढ़े तेरह सौ परसेंट के साथ में उछाल लिया इसने 2020 से लेकर 2022 के बीच में। दो साल में इसके पास अगर एक रुपया था तो वो तेरह सौ अड़सठ रुपये के आसपास हो गया, इतना ज़्यादा इसकी इनकम में उछाल आया। और जो इसके शेयर 200 रुपये के थे वो सीधे 4000 5000 के हो गए। इस तरह से उछाल आया सिर्फ दो साल में। तो ये कैसे हो गया? क्योंकि इंडियन इकोनॉमी ने रातों रात तो इतनी तरक्की कर नहीं ली है, तो फिर इसके पास इतना ज़्यादा पैसा कहाँ से आ गया और इतना अच्छा कमाई कहाँ से हो गया? अभी आज के तीन चार साल पहले अगर किसी से पूछा जाता कि अडानी ग्रुप वास्तव में करता क्या है, तो 55% लोगों को नहीं पता था कि अडानी ग्रुप एक्चुअल में काम क्या करता है। फिलहाल के लिए तो सबको पता चल गया है कि अडानी ग्रुप जो अडानी ट्रांसपोर्ट है या जो अडानी की एजेंसियां हैं वो कौन से काम करती हैं, किस तरह से रिफाइनरी में इन्वॉल्व है, किस तरह से स्टील और कोयले में इन्वॉल्व है। तो ओबियसली अब तो बहुत ज़्यादा इनका फैला हुआ बिजनेस है। तो जो हिंडनबर्ग ने कुछ आरोप लगाए हैं उनमें से मैं सिर्फ एक आरोप के बारे में इसमें चर्चा करने वाला हूं और समझाने वाला हूं कि किस तरह से इनका बेनिफिट होता है। गवर्नमेंट की कृपा वाली बात जो है उसको ही समझाना चाहता हूं।
क्योंकि बाकी जो आरोप लगे हैं वो तो फिर कागज़ पत्र के आरोप हैं और उसमें फिर क्या होगा कि क्रॉस क्वेश्चन होंगे और वो अगर कोर्ट में मामला जाता है तो वहाँ की बात है। लेकिन जो गवर्नमेंट को रिलेट किया जाता है, ज़्यादातर कांग्रेस और, और आम आदमी पार्टी जो है वो आरोप लगाती है अडानी के ऊपर कि इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इन्वॉल्वमेंट है या बीजेपी की इन्वॉल्वमेंट है या जो रिजीम है मौजूदा सेंटर की वो सपोर्ट करती है। तो उसके ऊपर जो आरोप लगते हैं उसको मैं समझाता हूँ कि कैसे आरोप लग सकते हैं। देखो, हाल ही में आप लोगों ने ये भी सुना होगा कि जो LIC है उसके चौहत्तर हज़ार करोड़ रुपए लगे थे अडानी ग्रुप में, और उसके अलावा में तेईस से चौबीस हज़ार करोड़ रुपए डूब भी गए एक ही दिन में, जैसे अडानी का शेयर गिरा उसी दिन। अब ओबियसली ये बात अगर सही नहीं थी तो चौबीस हज़ार करोड़ रुपए कैसे LIC के डूब गए? और LIC पे ओबियसली आम इंसान का पैसा लगा है, तो LIC ने शेयर क्यों खरीदे अडानी ग्रुप के? क्योंकि LIC खुद में तो एक सरकारी कंपनी है और सरकारी कंपनी तो किसी से शेयर कैसे खरीदेगी? इसका मतलब गवर्नमेंट ने उसको सब कहा होगा कि आप शेयर खरीदो। LIC के अलावा SBI ने भी खरीदा है। SBI तो सरकारी बैंक है लेकिन उसने भी खरीद रखा है, और SBI ने कर्जा भी दे रखा है और अन्य प्राइवेट और सरकारी बैंकों ने कर्जा दे रखा है अडानी ग्रुप को। अब अडानी ग्रुप का इस तरह से बहुत जल्दी सफल हो जाना या दो साल में एकदम से इनका जो शेयर मार्केट है वो आसमान छू लेना, इसके पीछे गवर्नमेंट का इसी तरह से सपोर्ट है। किस तरह से सपोर्ट है? मान लो कि अडानी ग्रुप के पास में, या अडानी ग्रुप का नाम हटा देते हैं, किसी व्यक्ति के पास में दस हज़ार रुपये हैं या दस हज़ार की उसकी एक शॉप है जिसकी टोटल वैल्यूएशन है, उसमें से वो सोचता है कि दस हज़ार में से मैं साढ़े सात हज़ार अपने पास रखूँगा और ढाई हज़ार जो मेरी वैल्यूएशन है उसका मैं शेयर बेच दूंगा और उससे लोगों को इनवाइट करूंगा, वो इन्वेस्टमेंट करेंगे और मेरा पैसा ज़्यादा हो जाएगा और मैं फिर क्या करूंगा इन द फ्यूचर इस शॉप को एक मॉल में कन्वर्ट करूंगा। मतलब उसके लंबे सपने हैं। तो उसने क्या किया, ढाई हज़ार का अपना शेयर निकाला। उस ढाई हज़ार में क्या किया कि उसने पाँच सौ का आईपीओ निकाल दिया, यानी इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग निकाल दिया, और बाकी दो हज़ार रुपये उसने फिलहाल के लिए जमा कर रखे हैं, रजिस्टर कर रखे हैं। अब उसमें क्या है, गवर्नमेंट बोलती है जाके LIC से कि आप जाके खरीद लो इसमें दस परसेंट हिस्सेदारी, जो पच्चीस परसेंट उसने निकाला, यानी जो ढाई हज़ार रुपये निकाले उसमें से, तो वो जाते हैं एक हज़ार रुपये का उसका वैल्यूएशन खरीदने के लिए। लेकिन उस एक हज़ार रुपये के लिए LIC कहती है हम आपको पचास हज़ार रुपये पे कर देंगे। यानी आप ये मत देखो कि वो एक हज़ार रुपये, आप ये देखो बस कि अगर वो एक हज़ार रुपये का वैल्यूएशन खरीद लेती है LIC तो वो दस परसेंट की मालिक हो जाएगी उस पूरे शॉप की, जो भी नेटवर्थ है उसमें, यानी पूरे शॉप का दस परसेंट हिस्सेदारी उस LIC का हो जाएगा। और इसी तरह से SBI भी है, उसने भी दस परसेंट खरीदा। अब दस परसेंट जो है वैसे तो वैल्यूएशन उसकी एक हज़ार रुपये है, लेकिन वो जब खरीदने गए तो पचास पचास हज़ार का खरीद लिया, क्योंकि क्योंकि गवर्नमेंट का पीछे से सपोर्ट था कि आप इतने रुपए में खरीदना इसको। और जब इस तरह से खरीदेंगे, दो कैरेक्टर आके बीस परसेंट वैल्यूएशन को एक लाख में खरीद ले रहे हैं, तो जब अस्सी परसेंट उस की जो बचती है वैल्यूएशन उसकी जब वैल्यू लगाई जाएगी तो वो फिर उसी हिसाब से लगाई जाएगी। यानी दस परसेंट का अगर वैल्यू पचास हज़ार होता है, बीस परसेंट का एक लाख होता है, तो, तो जो अगला अस्सी परसेंट है उसका भी तो चार लाख रुपए होगा। इसी हिसाब से जो कंपनी दस हज़ार की थी उसका अब टोटल वैल्यूएशन कितने का हो गया? छः लाख रुपए हो गए। इसी तरह से अडानी को फ़ायदा हुआ। और उसके बाद में उस शॉप वाले ने जाके बैंक से ये कहा कि देखो मेरी जो वैल्यूएशन है प्रेजेंट टाइम में नेटवर्थ है ना, वो छः लाख की है, इस वजह से हमें कर्जा चाहिए। तो बैंक वालों ने कहा ओबियसली इसमें जब LIC और एसबीआई ने शेयर खरीद रखे हैं तो आप जो चाहिए वो ले लो हमसे। तो उसने कहा ठीक है, अब आप हमें दो लाख रुपए उधार दे दो। अब दो लाख रुपए उनसे उधार ले लिए। जबकि असली बात क्या है कि उस शॉप की फिलहाल के लिए भी नेटवर्थ अगर एक्चुअल देखा जाए तो दस ही हज़ार है, लेकिन दो लाख रुपए उधर से भी ले लिए और उसके ब्याज भी उसको नहीं देने पड़ रहे हैं क्योंकि गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है नए बिजनेस को और इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्डअप करने के लिए या नई नई टेक्नोलॉजीज लाने के लिए, तो इस वजह से उसके उसको ब्याज भी नहीं देने पड़ रहे हैं। नहीं तो किसी की जिसकी दस हज़ार रुपये वैल्यूएशन है किसी के शॉप की, अगर उसको दो लाख के दस परसेंट ब्याज ही देने पड़ जाए तो सारा कुछ उसका वैसे ही बिक जाना है, कुछ नहीं बचेगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सेम स्कीम अप्लाई हुआ है अडानी ग्रुप पे। अडानी ग्रुप का इतना नेटवर्थ ही नहीं था जितने का पैसा बाहर से सरकारी कंपनियों ने डाल दिया, LIC और एसबीआई ने चौहत्तर हज़ार करोड़ रुपए लगा दिए LIC ने इसके शेयर खरीदने में, और एसबीआई ने भी बहुत सारा पैसा लगा के खरीदा, ऐसे अन्य सरकारी कंपनियों ने और बैंकों ने खरीदा, और उसके बाद में उन्हीं बैंकों ने कर्जा भी दिया अडानी ग्रुप को। अब इसमें जो आम पब्लिक थी वो कहाँ फंस गई? आम पब्लिक भी गई थी अडानी के शेयर खरीदने के लिए, तो आम पब्लिक सोच के गई थी कि चलो कोई बात नहीं है, जो तीन चार सौ का शेयर होगा खरीद लेंगे। लेकिन जब इसमें कोई बाहरी कंपनी जो ओबियसली सरकारी कंपनी है वो इतना ज़्यादा पैसा देकर और उसके शेयर खरीद रही हैं तो शेयर की कीमत बढ़ ही जाएगी। शेयर की कीमत बढ़ गई, जो 200 के थे वो 2000 के हो गए, जो 2000 के थे वो 10000 के हो गए। वेरियस कंपनीज हैं इसके अंदर में, तो इस वजह से इसके शेयर एकदम से आसमान पे चले गए। और जब एक व्यक्ति 200 रुपये का खरीदता है और 2000 का बेचता है, और जब ये बात मार्केट में आउट होती है तो फिर उसके बाद में बहुत सारे ग्राहक उसके लिए आते हैं कि भाई इतना रिटर्न मिल रहा है तो हम भी खरीद लें, क्यों ना खरीदें। इसी के चक्कर में जो अडानी ग्रुप था उसको पुश करने के लिए ऊपर को सरकारी कंपनियों ने लिटरली सहयोग किया, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, जिसमें LIC जैसी कंपनियां शामिल थी, जो एक पब्लिक से जुड़ी कंपनी है जिसके पास पब्लिक का पैसा है, उसने अडानी ग्रुप को ऊपर ले जाने में चौहत्तर हज़ार करोड़ रुपए डाल रखे थे। हालांकि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में इसके अलावा अट्ठासी और क्वेश्चन हैं, जिनमें से ये भी है कि इन्होंने किस तरह से मनी लॉन्ड्रिंग की है और क्या नाम है टैक्स चुराया है सिंगापुर और ऐसे अन्य देश जो हैं जहाँ पे बहुत कम ब्याज लिया जाता है कंपनियों से, वहाँ पे इन्होंने ऑफिस खोली है और सारा इनकम वहाँ पे दिखा दिया, और वहाँ पे तो इनको टैक्स ज़्यादा देना है नहीं, और इंडिया में बिजनेस कर लिया और उसकी हेड ऑफिस वहाँ पे दिखा दी और इस वजह से पैसे बचा लिए। ये तो बहुत ही फेमस लाइन है कि जो टैक्स हेवन कंट्रीज होते हैं वहाँ पे टैक्स चुराने के लिए कंपनियाँ ऐसा करती हैं। ये तो ओबियसली सबको आप लोगों को पता ही होगा।